नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, क्लास 10 का नेक्स्ट जो weekly test होने वाला है 16 तारीख को शनिवार को, वो है इंग्लिश विषय यानी अंग्रेजी विषय का आपका एग्जाम होने वाला है। और बहुत सारे बच्चे जो है परेशान हैं कि कौन कौन सा चैप्टर वो पढ़ के जाएं जो एग्जाम में आने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोग को टेंशन नहीं लेना, आप लोग को एक एक चीज को मैं डिटेल के साथ बताने वाला हूं। जैसे कि दोस्तों आप सभी ने विज्ञान विषय का एग्जाम दिया तो देखा आपने क्या कि अगस्त तक जो जो चैप्टर यानी आपका जो स्टार्ट हो रहा था, कौन सा सप्ताह से स्टार्ट हो रहा था दोस्तों, आपने देखा आप लोगों का जो एग्जाम का शेड्यूल जो पकड़ा गया था वो जून से, क्योंकि आपका सिलेबस जून से दिया हुआ है, ठीक है। तो जून, जुलाई और अगस्त ये तीनों महीना का जो है जो जो चैप्टर्स था उससे क्वेश्चन दिया गया, यानी आपको तीनों महीने से जो जो चैप्टर दिया गया वो सभी का तैयारी आपको करके जाना है। कौन कौन सा चैप्टर है एक एक चीज को मैं आपको बताते चलता हूं, आप लोग नोट करते चलिएगा, ठीक है। हालांकि आप लोग को ज्यादा ध्यान देना है अगस्त के सिलेबस पे, लेकिन आपको प्रीवियस चैप्टर्स को भी अच्छे से करना है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं क्लास 10 के विद्यार्थी जो आप लोग का जून महीने में था अ लेटर टू गॉड, ठीक है, इससे भी कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। डस्ट ऑफ स्नो जो है आपका कविता यानी पोएम से ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इस चैप्टर से भी देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद और एक जो बुक है उससे आपको देखने को मिलेगा अ ट्रम्प ऑफ सर्जरी, ठीक है, जेम्स हैरियट का जो आपने पढ़ा था फुटप्रिंट्स विदाउट फीट वाला जो है वो जो है आप एक ट्रम्प ऑफ सर्जरी वाला जो है चैप्टर उससे भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं आप लोग का टेंस यानी व्याकरण से भी क्वेश्चंस रहते हैं, यानी टेंस में आपका पास्ट टेंस से सवाल पूछे जाएंगे। और आगे देख सकते हैं क्या दिया गया है आप लोग का नेल्सन मंडेला वाला जो है a long walk to freedom, इसको भी एक बार रिवीजन कर लेना है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं क्या पढ़ के जाना है। ये तो आप लोगों ने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी क्योंकि ये एग्जाम में आ चुका है, तो प्रीवियस क्वेश्चंस को भी आप लोग चैप्टर को भी जो है करके जाइएगा क्योंकि उससे भी सवाल पूछे जा सकते हैं। उसके बाद जो चैप्टर पे ज्यादा ध्यान देना है उसके बारे में भी मैं आगे बात करने वाला हूं, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने जो है दोस्तों देख लिया किसका, यहाँ पे हम लोगों ने बात किया अभी जून महीने का, ये इतने सारे चैप्टर से आप लोगों को पढ़ के जाके एग्जाम देना था जो कि दिए हैं आप लोगों ने, उसको आपको रिवीजन करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं द थीफ्स स्टोरी जो रस्किन बॉन्ड का है वो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। यहाँ पे आपका दिया गया है, चलते हैं टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग, ठीक है। तो टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग जो है इसको भी आप लोग करके जाइएगा, ठीक है। फिर आपका दिया गया है हाउ टेल वाइल्ड एनिमल्स, ठीक है, ये वाला जो है आपका ये चैप्टर भी आपको करके जाना है। इसमें आप ध्यान रखिएगा जो ब्लैक एरोप्लेन वाला जो है उस टॉपिक को आप अच्छे से करके जाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो है आप चैप्टर देख सकते हैं क्या दिया गया, द मिडनाइट विजिटर, इसको बहुत अच्छे से करके जाइएगा क्योंकि फाइनल में भी इससे चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए आपको इस बार जो है मॉडल से भी सवाल पूछे जाएंगे, यानी आप लोगों ने जो मॉडल जो है व्याकरण में यानी इंग्लिश ग्रामर में मॉडल से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अगर आप लोगों को दिक्कत होगी तो आप लोग को चैप्टर के साथ में ग्रामर सेक्शन का भी बहुत अच्छे से तैयारी करा दूंगा। बशर्ते कि आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि कितने स्टूडेंट्स जो है क्लास 10 के इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं। चलिए आगे देख लेते हैं क्या पढ़ना है हमें।
अगस्त में जो था, अगस्त में क्या क्या चैप्टर पढ़ना था। अब जो मैं चैप्टर बता रहा हूं उस चैप्टर से जो है आपका इस बार सबसे ज्यादा सवाल पूछा जाएगा। क्या है? From the diary of Anne Frank, ठीक है, ये एनी फ्रैंक के द्वारा खुद लिखा हुआ जो है उनका डायरी में वो पूरा स्टोरी उस पर बताया गया है। तो इस चैप्टर से जो आप लोग का क्वेश्चंस रहेंगे। फिर आपको अमांडा वाला जो है इसको भी आपको करके जाना है, इस चैप्टर से भी क्वेश्चंस रहेंगे। फिर आपको ध्यान देना है ए क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट जो है विक्टर, इस चैप्टर को भी आपको करके जाना है। इस बार नॉन फाइनाइट से ग्रामर सेक्शन से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। चलिए आगे देख लेते हैं क्या दिया गया है। ये जो आप देख ले लेटर वगैरह, ये आपको फाइनल एग्जाम जो होगा उस पर और प्री बोर्ड पे ये दिया जाएगा। अभी आप लोग को जो बता रहे हैं वो आपको अच्छे से करके जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं द हंड्रेड ड्रेसेस, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इससे बहुत बार पूछा जाता है। तो द हंड्रेड ड्रेसेस का आपको पार्ट वन तक करना है, पार्ट टू जो है सितंबर के पहले वीक तक, ठीक है, थर्ड वीक तक कंप्लीट करना है। अभी थर्ड वीक नहीं आया, यानी थर्ड वीक नहीं आया, यानी आपका अक्टूबर तक का ये जितना मैंने बताया, ठीक है, ये सभी चैप्टर से क्वेश्चंस आपका पूछा जाएगा, ठीक है। ये मत मान के चलिए कि आपका खाली सितंबर का ही क्वेश्चन सब जो है पूछा जा रहा है, ठीक है। तो सितंबर के साथ अगस्त, ठीक है, जून, जुलाई और अगस्त, ये तीनों महीना का भी आप लोग एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। इससे कंफर्म हो जाइएगा कि आपका एक भी क्वेश्चन जो है सोलो क्वेश्चन में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और साथ में आप लोगों को जो मैंने ग्रामर सेक्शन से भी बताया उसको भी एक बार अच्छे से देख लीजिएगा अगर आप स्कोर अच्छा करना चाहते हैं, क्योंकि हर एक क्वेश्चन में आपने देखा एक ही ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, लेकिन हर एक क्वेश्चन में ढाई मार्क्स करके दिया जा रहा है और टोटल जो है आपका चालीस मार्क्स है। तो यहाँ पे आप लोग को ध्यान देना है इन सभी बातों पर, ठीक है। तो आप लोग किस किस चैप्टर का तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप लोग हर एक चैप्टर का तैयारी करना चाहते हैं नीचे कमेंट करके बताइएगा। आशा करते हैं आप लोग का सभी तरीके के डाउट्स क्लियर हो गया, कौन कौन सा चैप्टर का तैयारी करना है। वीडियो को जो है पॉज करके एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर आप लोग ये पीडीएफ चाहते हैं तो मैं अपने Telegram Channel पर शेयर कर दूंगा, या आप हमें पर्सनली जो है इंस्टाग्राम में मैसेज कीजिएगा, मैं वहां पर भी आपको जो है डायरेक्ट वहां पर जो है ये आपको भेज दूंगा, ठीक है। E X T R O V E R T extrovert A B H, ये मेरा इंस्टाग्राम का आईडी है, डायरेक्ट आप वहां से जुड़कर ये जो है आप मांग सकते हैं इंग्लिश का हमसे सिलेबस को, ठीक है। तो ये सारे चैप्टर्स अब तक के लिए आपको पढ़ना है जो आपके होने वाले एग्जाम है उसमें। अगर आप लोग चैप्टर वाइज तैयारी करना चाहते हैं, ये पूरा वीक में आप लोग को इंग्लिश का जितना भी टॉपिक है वो मैं कंप्लीट करा दूंगा। तो आप लोग प्लीज़ इस चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में। आशा करते हैं आज का वीडियो आप सबको पसंद आया। अगर पसंद आए तो बिल्कुल लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।